मैंने आप सभी के सामने इस जगह बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। बैंक निफ्टी के चार्ट पे अगर आप देखोगे काफ़ी ज़बरदस्त लेवल देखिए यहाँ पे निकल के आते हैं। सबसे पहले देखिए बात करते हैं आज के दिन की। आज के दिन अगर आप देखोगे तो इसमें हो क्या रहा था, देखिए यहाँ पे अगर मैं बात कहूँ पच्चीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, ठीक है, तीन दिन देखिए इसमें ट्रेडिंग हुई। तीनों दिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए ये आपको देखने को मिलेगा, जब पूरे लेवल देखिए यहाँ पे पूरे लेवल आपको देखने को मिलेंगे कि एक बार भी देखिए इस जगह बैंक निफ्टी ने नीचे की साइड, यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह पैंतीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को तोड़ा नहीं, यानी नीचे की साइड क्रॉस नहीं किया। लेकिन आज के दिन अगर आप देखोगे तो आज के दिन देखिए ऊपर के लेवल से, यानी अगर मैं बात करूं कहीं ना कहीं इस जगह पैंतीस हज़ार छः सौ से ऊपर की साइड से देखिए इसमें लगातार सेलिंग आपको देखने को मिली और बाजार ने नीचे की साइड देखिए इस जगह लो मारा और काफ़ी देखिए बढ़िया देखिए लो इस जगह आपको देखने को मिला, जो कि मैं आपका बात करूँ इस जगह पैंतीस हज़ार चार सौ के नीचे भी गया था। लेकिन सबसे बड़ी बात देखिए एक ही निकल के आती है कि कितने लोगों ने इस ये जो मैंने कॉल दिया था, कितने लोगों ने उसको बाइंग कर पाया, कितने लोगों ने बाइंग कर पाया, सबसे बड़ी बात वही निकल के आती है। क्योंकि देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को पूरा देख के काम कीजिए, क्योंकि मार्केट नहीं पता है भाई, मार्केट नहीं पता है कि कहाँ पे मार्केट मौका देगा। क्या पता मार्केट देखिए खुलने के बाद मौका देता है, या मार्केट दो घंटे बाद मौका देता है, या मार्केट तीन घंटे बाद मौका देता है, आपको नहीं पता है मार्केट कब मौका देगा, इसलिए वीडियो पूरा देखना चाहिए। अब जिन लोगों ने देखिए वीडियो बिल्कुल पूरा देखा उनको पता चला कि भाई हाँ पैंतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे आ चुका है, हमको इस जगह पीई बाइंग करना है, और पीई बाइंग करने के बाद जो बढ़िया प्रॉफिट हुआ है वो अल्टीमेट हुआ है, क्योंकि काफ़ी कम समय में हुआ है। देखिए हमेशा एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये मार्केट में जो आपको बड़ी कैंडल जो दिखाई देती है वो बड़ी कैंडल की काफ़ी बड़ी महत्व होता है, क्योंकि वहाँ पे देखिए तेज़ी से बाज़ार नीचे आता है और जो कॉल की प्राइस है वो तेज़ी से आपको ऊपर जाते हुए दिखाई देता है। अगर मैं बात कहूँ तो देखिए यहाँ पे जो मैंने कॉल दिया था अस्सी से नब्बे पॉइंट आपका ऊपर गया, काफ़ी जल्दी तेज़ी से गया। लेकिन सबसे बड़ी बात देखिए एक ही मैं फिर से बोलना चाहूँगा, वही निकल के आती है कि वीडियो ने वीडियो किस लोगों ने पूरा देखा है, क्या समझ के देखा है और कैसे समझ के देखा है। फिर उससे बात अगर आप देखोगे तो वहाँ से एक बढ़िया रिकवरी देखने को मिली, जो कि बाज़ार ऊपर की साइड गया था। लेकिन मैं एक और बात आपको फिर भी समझा के गया था और मैंने कल भी समझाया था कि भाई ऊपर का जो रेंज है, देखिए जो ऊपर का जो रेंज है आपका, जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो आपका देखिए ऊपर का रेंज है, जो पैंतीस हज़ार आठ सौ का जो रेंज है वो आपका सेलिंग करने का है, और नीचे का जो रेंज है आपका देखिए पैंतीस हज़ार पाँच सौ का, वो भी सेलिंग करने का। यानी अगर मैं बात करूँ पीई आप दो कंडीशन में बाइंग कर सकते थे, एक तो पैंतीस हज़ार आठ सौ के आसपास आता है तो आप पीई बाइंग कर सकते थे, और पैंतीस हज़ार पाँच सौ को अगर तोड़ेगा तो भी आप पीई सेल बाइंग कर सकते थे। तो दोनों कंडीशन में आप कर सकते थे जो मैं आपको कल बता के गया था। अब आपको आगे कैसे काम करना है इसके बारे में अपन समझ लेते हैं। देखिए आगे काम करने के लिए मैं फिर से एक ही बात बोलना चाहूँगा कि बाज़ार अगर 35,500 के नीचे जाता है फिर से सेलिंग कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, फिर से सेलिंग कीजिए। और मुझे ऐसा लगता है कि बाज़ार में अब एक आपको अच्छी तेज़ी आनी चाहिए, बाज़ार में तेज़ी आनी चाहिए। अब वो किस लेवल से आएगी, वो लेवल देखिए जे वाला है, जे वाला लेवल आपको दिखाई दे रहा है, जे लेवल। इसमें एक पॉइंट और देखिए मैं ऐड करना चाहूँगा, जो मैं आपको इस जगह लिखना चाहूँगा, इसको देखिए लिख के मैं बताना चाहूँगा इस जगह कि बाज़ार में आप जो आपको लेवल देखने को मिलेंगे, इसमें एक पॉइंट और आपको ऐड करना है इस वाले लेवल में। देखिए यहाँ पे पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये, पैंतीस हज़ार आठ सौ बीस के अगर जो ऊपर जाता है तो फिर आपको जो तेज़ी देखने को मिलेगी वो कम से कम 400 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिलेगी। अब मैंने इस जगह 20 पॉइंट क्यों ऐड किया, क्योंकि अगर आप देखोगे कुछ कुछ लेवल ऐसे होते हैं यहाँ पे देखिए बाज़ार काफ़ी ज़्यादा सेलिंग के साथ नीचे आता है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा छत्तीस हज़ार दो सौ, छत्तीस हज़ार दो सौ। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे देखिए पैंतीस हज़ार चार सौ, यहाँ पे भी देखिए आपको देखने को मिलेगा पैंतीस हज़ार चार सौ। तो ये आपके राउंड फिगर में देखिए ये आपकी एंट्री निकल के आती है, जो आपकी राउंड फिगर में निकल के आती है उसमें कहीं ना कहीं आपका वो मूवमेंट नहीं निकल के आएगा जिससे हमको देखिए एक अच्छा पैसा बन सकता है। क्योंकि वहाँ पे देखिए आपके जो कॉल एक्टिवेट होते हैं या पुल पुट एक्टिवेट होते हैं वो इतनी जल्दी नहीं होते। लेकिन अगर उसमें आप देखिए 20 पॉइंट आप इसमें और ऐड कर दोगे, देखिए बैंक निफ्टी के लिए कोई मायने नहीं रखता 20 पॉइंट, मैं आपको सही बताना चाहूँगा कोई मायने नहीं रखता। जैसे कि अगर मैं बात करूँ पैंतीस हज़ार आठ सौ, इसके ऊपर जा सकता है, लेकिन तीन दिन से नहीं गया, तीन दिन से देखिए इसके ऊपर नहीं गया। कोई ना कोई तो है जो बिल्कुल वहाँ पे सेलिंग करता है, पैंतीस हज़ार आठ सौ पे सेलिंग करता है, कोई ना कोई तो है, क्यों नहीं गया भाई, जाना था ना। तो इसलिए मैं इस जगह आपको 20 पॉइंट और ऐड किया, ठीक है जी। जैसे ही पैंतीस हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर जाता है, यहाँ पे आपको क्या बाइंग कर लेना है, सीई बाइंग कर लेना है। फिर से मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा इस जगह आप भूल मत जाइए, जो आपकी एक कैंडल है, कैंडल की आपकी ओपनिंग होने के बाद क्लोजिंग, क्लोजिंग आपकी देखिए इस लेवल के ऊपर होना चाहिए, जो कि हमने आज के दिन भी देखी। तो फिर देखिए जो हमको टारगेट देखने को मिलेंगे वो 400 पॉइंट के टारगेट देखने को मिलेंगे। सबसे पहला जो आपका टारगेट होगा वो इस जगह देखिए पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार नौ सौ बीस का टारगेट होगा। दूसरे टारगेट की अगर मैं बात करूं तो दूसरा टारगेट देखिए मैं इस जगह लिखना चाहूँगा, जो कि देखिए आपका इस जगह होगा पैंतीस हज़ार, देखिए पैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का आपका दूसरा टारगेट होगा। और तीसरे टारगेट की अगर मैं बात करूँ वो आपका बड़ा होगा, वो देखिए यहाँ पे आपका छत्तीस हज़ार दो सौ के आसपास का देखिए आपको तीसरा टारगेट देखने को मिलेगा। लेकिन कंडीशन एक है कि इस जगह देखिए पैंतीस हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर क्लोजिंग देना चाहिए, अगर क्लोजिंग नहीं देगा तो वो आपको तेजी देखने को नहीं।
आपने अभी तक हमारे
टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस जगह मैंने एक कॉल दिया था, उसमें भी देखिए काफ़ी ज़बरदस्त आपको प्रॉफिट देखने को मिला।
ज़बरदस्त देखिए, ज़बरदस्त प्रॉफिट के साथ आपका प्रॉफिट बनते हुए दिखाई दिया। चार्ट भी मैंने आपको पोस्ट किया था, कुछ पोजिशनल कॉल दिए थे, उसमें भी अच्छे प्रॉफिट आपको देखने को मिले। ये हमारे पेड मेंबर्स हैं जिनके आपको प्रॉफिट देखने को मिल जाते हैं इस जगह। अगर आपको अभी हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए, Angel, Zerodha, upstox, Alice Blue, किसी भी एक के साथ अकाउंट ओपन कीजिए हमारे दिए गए लिंक से और ज्वाइन हो जाइए हमारे पेड ग्रुप में। साथ ही साथ बेनिफिट उठाइए हमारी ऑनलाइन क्लास का। पेड ग्रुप ज्वाइन होने के लिए हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए।
और देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है। इस जगह अगर आप देखोगे तो वन आवर्स का चार्ट आपको देखने को मिलेगा। कुछ समय पहले देखिए मैंने आपके लिए एक वीडियो पब्लिश किया था, उसमें मैंने इस चार्ट के बारे में बात की थी। देखिए यहाँ पे जो चार्ट आपको दिखाई दे रहा है, इस चार्ट के बारे में मैंने बात की थी और वैसा ही चार्ट आपको देखिए इस जगह देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर कंडीशन अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू इस चार्ट पे देखिए क्या होता है, बाजार आपका एक कंसोलेट जोन में होता है, यानी ना कि बाजार ऊपर की साइड भी नहीं जाता, बाजार नीचे की साइड भी नहीं जाता है। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, जब भी देखिए एक आपका एक जगह ब्रेक डाउन मिलता है तो वहाँ पे हम सेलिंग करते हैं, या ब्रेकअप मिलता है वहाँ पे हम बाइंग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कंडीशन जो आपके बनते हुए दिखाई दे रही है वो देखिए यहाँ पे पैंतीस हज़ार आठ सौ जो कि मैंने बताया आपको, और पैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास, पैंतीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो हम देखिए अब सेलिंग का भी मैं आपको वही वाला बताना चाहूँगा जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि वही सेलिंग के लिए तो हम एक ही तरीका आजमाएंगे इस जगह पैंतीस हज़ार पाँच सौ, पैंतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाता है तो बिल्कुल आप इस जगह पीई बाइंग कर सकते हो, ठीक है, जो कि हमने आज भी बाइंग किया था। और इस जगह देखिए हमारे जो टारगेट होंगे वो सबसे पहले पैंतीस हज़ार चार सौ का होगा और दूसरा टारगेट जो हमारा होगा वो बड़ा टारगेट होगा पैंतीस हज़ार दो सौ के समथिंग। यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह दो सौ पॉइंट, इस जगह देखिए चार सौ पॉइंट के हम इस जगह टारगेट लेके चलेंगे। चार सौ पॉइंट के हमको क्या लेना है, इस जगह टारगेट लेना है, ठीक है। पहला टारगेट और दूसरा टारगेट, पहला टारगेट आपको सौ पॉइंटों का ही लेना है और दूसरा टारगेट आपको और बड़ा लेना है, क्योंकि मार्केट में देखिए जैसे कि आपका ये वाला सपोर्ट है, इस सपोर्ट पे आएगा तो बाजार और ज़्यादा तेज़ी से नीचे की साइड आएगा। आप, आप सभी को याद होगा इस जगह तेईस तारीख को, देखिए तेईस तारीख को क्या हुआ था, तेईस तारीख को देखिए बाजार ओपन हुआ इस पॉइंट पे, और बाजार ओपन होने के बाद ही अगर आप देखोगे तो काफ़ी बड़ी देखिए यहाँ पे गिरावट आपको देखने को मिली। ओपन हुआ था इस जगह आपका बाजार, इस जगह देखिए पैंतीस हज़ार दो सौ पे, और नीचे की साइड जो इसमें गिरावट आपको देखने को मिली थी वो देखिए चौंतीस हज़ार आठ सौ के लेवल तक देखिए गिरावट गई थी। यहाँ पे जो आपका बाजार ओपन हुआ था वो पैंतीस हज़ार चार सौ के समथिंग हुआ था। तो आप देख सकते हो कितनी बड़ी यहाँ पे जो गिरावट आपको देखने को मिली छः सौ पॉइंटों के आसपास। तो बिल्कुल देखिए ऐसा नहीं है कि देखिए बाज़ार नीचे नहीं जा सकता है कि बाज़ार ऊपर नहीं जा सकता, आपको लेवल देख के काम करना है। अगर आप लेवल देख के काम करोगे बढ़िया पैसा बनेगा।
दूसरी कंडीशन देखिए, अभी तो मैंने आपसे बोला है कि बाज़ार इस जगह जो हम सीई बाइंग करेंगे, देखिए पैंतीस हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर सीई बाइंग करेंगे, जो मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। लेकिन हम ऊपर पीई भी बाइंग कर सकते हैं, ऊपर हम क्या कर सकते हैं, पीई भी बाइंग कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए अलग कंडीशन है। दो कंडीशन मैंने आपको समझा दी है इस जगह, देखिए आपने समझी दो कंडीशन। पहली कंडीशन देखिए यहाँ पे मैंने आपको समझाई थी पैंतीस हज़ार आठ सौ बीस के ऊपर क्लोजिंग के साथ जाता है तो हमको बड़े टारगेट देखने को मिलेंगे। और दूसरी कंडीशन मैंने आपको समझाई थी पैंतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाएगा तो ये टारगेट आपके रहेंगे। लेकिन तीसरी कंडीशन क्या होगी जो मैं आपको समझाता हूँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें पैसा भी बड़ा बनेगा, ऐसा नहीं है पैसा नहीं। इसमें क्या होगा कि जैसे ही देखिए बाजार आपकी गैप अप के साथ ओपन होता है, यानी अगर मैं बात करूं अभी की क्या क्लोजिंग आपको दिखाई दे रही है, अभी की क्लोजिंग देखिए यहाँ पे पैंतीस हज़ार पाँच पैंतीस हज़ार छः सौ आठ रुपये की आपको क्लोजिंग दिखाई दे रही है। यानी अगर मैं बात करूं इस जगह से देखिए दो सौ पॉइंट आपका बाजार ऊपर की साइड ओपन हो जाता है, जो कि हो सकता है दो सौ पॉइंट अगर मैं बात करूँ बाजार ऊपर की साइड ओपन हो जाता है पैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग, ठीक है, पैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग आपका बाजार ऊपर की साइड ओपन हो जाता है। लेकिन आपका जो मैंने आपको बोला पैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग आपका बाज़ार ओपन हो जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या होना चाहिए, जो आपका देखिए क्लोजिंग वाला सेक्शन है, जो यानी अगर मैं बात करूँ ऊपर क्लोजिंग वाला जो सेक्शन है और जो ओपनिंग वाला सेक्शन है, ओपनिंग आपकी पैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे होना चाहिए। अब नीचे कितना हो सकता है, इस जगह दस पॉइंट आपका नीचे हो सकता है, बीस पॉइंट आपका नीचे हो सकता है, तीस पॉइंट नीचे हो सकता है। यानी अगर मैं इस जगह एग्जांपल के बारे में मैं बताऊं तो देखिए पैंतीस हज़ार सात सौ नब्बे पे आपका ओपन हो सकता है, पैंतीस हज़ार सात सौ अस्सी पे आपका ओपन हो सकता है, पैंतीस हज़ार सात सौ पैंतीस हज़ार सात सौ सत्तर पे आपका ओपन हो सकता है। कुल मिला के बाज़ार इसके ऊपर ओपन नहीं होना चाहिए, ठीक है, इसके ऊपर ओपन नहीं होना चाहिए अगर ये आपका बाज़ार तेज़ी के साथ ओपन होता है तो। अगर ये इसके ऊपर ओपन नहीं होता पैंतीस हज़ार आठ सौ के, तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, आप वहाँ पे भी पीई बाइंग कर सकते हो, क्योंकि फिर जो आपको ऊपर खुलते ही बाज़ार आपका नीचे की साइड आएगा। मैंने काफ़ी बार ऐसे कॉल दिए हैं, जैसे कि देखिए ये बाज़ार खुलते ही नीचे की साइड आता है, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे खुलते ही बाज़ार नीचे की साइड आया, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे खुलते ही बाज़ार नीचे की साइड आया, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे खुलते ही बाज़ार नीचे की साइड आया, तो ऐसे कॉल आते हैं। देखिए यहाँ पे भी अगर आप देखोगे खुलते ही बाज़ार आपका नीचे की साइड आया, आज की मैं आज की भी अगर मैं बात करूँ खुलते ही बाज़ार नीचे की साइड आया, तो इस कंडीशन में आपको जल्दी ट्रेड लेना होता है। और जो जल्दी ट्रेड होते हैं उसमें देखिए आपको आराम से इस जगह सौ से लेके आपको डेढ़ सौ पॉइंट का जल्दी प्रॉफिट हो जाता है। तो वहाँ पे क्या होता है, देखिए बाज़ार में मूवमेंट आपकी अच्छी होती है। आपको बस इतना पता होना चाहिए कि बाज़ार खुला है, मुझे लेवल पता है, तो मुझे उस लेवल के हिसाब से काम करना है। देखिए अगर आपका सेटअप अच्छा है, आपका सेटअप बढ़िया काम करता है, तो उस सेटअप को फॉलो कीजिए। अगर आप अपने सेटअप को फॉलो नहीं करोगे तो बाज़ार में पैसा नहीं कमा पाओगे। अपने सेटअप को बिल्कुल फॉलो कीजिए और सेटअप को फॉलो करके आपको काम करना है। क्योंकि देखिए बाज़ार आपका ऊपर की साइड क्यों नहीं टिक पा रहा है और नीचे की साइड क्यों नहीं टिक पा रहा है, जैसे कि मैंने आपको बोला भी था इस जगह कि एफ जो आपके एफ आई एस हैं उनके पास देखिए तीन हज़ार करोड़ के क्या है, सी ई है, तीन हज़ार करोड़ के सी ई हैं। और अगर मैं बात करूं सात हज़ार करोड़ के आसपास के क्या है, पी ई है, ठीक है, पी ई है। तो बाजार देखिए ऊपर भी नहीं जाता, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा भाई ऊपर क्यों जाएगा, क्योंकि ऊपर ऊपर से सेलिंग करेंगे और नीचे नहीं आ पाता क्योंकि नीचे से वो बाइंग करेंगे। अब आज का हमको डाटा देखना पड़ेगा कि आज के डाटा में आपके जो सीई है वो कम हुए हैं या आपके जो पीई है वो कम हुए हैं। अगर इन दोनों में से कुछ कंडीशन चेंज हुई है तो बाज़ार में फिर एक आपको बढ़िया तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।